नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir. bal vikas cdp के एमसीक्यूज पार्ट टू में बाय jaiswal sir आप सभी का स्वागत अभिनंदन है। बाल विकास का एमसीक्यू चल रहा है, सिलेबस के अकॉर्डिंग पार्ट वाइज चल रहा है। पहला पार्ट ऑलरेडी हम कल कंप्लीट कर चुके हैं, आज हम सेकंड पार्ट करेंगे और इस पार्ट में भी हम बीस महत्वपूर्ण प्रश्न करने जा रहे हैं और जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग है। और टॉप ट्वेंटी में से आइए जानते हैं इस एमसीक्यूज में से आपका फीडबैक कितना है, आपका स्कोर कितना है आउट ऑफ ट्वेंटी में से, क्योंकि बाल विकास cdp में थर्टी ऑफ थर्टी की तैयारी करना है और Pedagogy का रोल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप सभी जानते हैं। वन फिफ्टी क्वेश्चंस की बात करें और इसका पहला पार्ट आई बटन पर लिंक दे दिया गया है। प्रत्येक पार्ट आने वाले क्लास, आने वाले एमसीक्यूज, आने वाले प्रैक्टिस सेट, आने वाले मॉडल पेपर सभी फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्योंकि राष्ट्र हित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है, आपका परिवार है। तो चलिए देर न करते हुए शुरुआत करते हैं इस एमसीक्यूज का। पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है। विकास के परिप्रेक्ष्य में समय के साथ होने वाले परिवर्तनों में निम्न में से क्या शामिल होता है? रूप होता है, दर होता है, अनुक्रम होता है या ये सभी शामिल होते हैं? देखिए विकास के परिप्रेक्ष्य में पूछा जा रहा है, तो विकास के परिप्रेक्ष्य में समय के साथ होने वाले परिवर्तनों में जो शामिल होता है वह आपका रूप भी होता है, दर भी होता है और अनुक्रम भी होता है। अर्थात जो डी ऑप्शन दिया गया है उपरोक्त सभी वाला हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका दूसरा प्रश्न स्क्रीन पर पूछा जा रहा है। दूसरा प्रश्न है, दीक्षा द्वारा पूछे गए एक प्रश्न का उत्तर शिक्षक तत्काल नहीं दे सकता है। दीक्षा एक बालिका हो गई, शिक्षार्थी हो गई, विद्यार्थी हो गई, जो उसके द्वारा जो प्रश्न पूछा गया है उसका उत्तर, उत्तर, उत्तर जो है शिक्षक है, शिक्षिका तत्काल नहीं दे सकता है। तो शिक्षक की प्रतिक्रिया कैसी होनी चाहिए या क्या होनी चाहिए? आपकी नियुक्त होती है, आप लोग अध्यापक अध्यापिका बनते हैं, आपके कक्षा का एक छात्र या छात्रा आपसे प्रश्न करता है और तत्काल उस प्रश्न का उत्तर आपसे नहीं बनता है, तो आप शिक्षक शिक्षिका के रूप में क्या करेंगे? आपकी प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? शिक्षक द्वारा दीक्षा को चुप करा देना चाहिए या दीक्षा का ध्यान बता देना चाहिए या शिक्षक को कहना चाहिए मैं नहीं जानता हूँ, या शिक्षक द्वारा इस प्रश्न का सही उत्तर बाद में समझ कर देना चाहिए। देखिए एक शिक्षक के रूप में बच्चे का जो बच्चा जो होता है वह आपको सर्वश्रेष्ठ मानता है, गुरु मानता है, यानी बच्चे का यह है कि जो भी है सब कुछ आप जानते हैं, बच्चे का विचार ये होता है। तो कहीं ना कहीं आपके द्वारा जो प्रश्न का सही उत्तर बाद में समझ कर देना चाहिए, या कह दें बाद में उत्तर देंगे, इसको और अच्छे से आपको समझा कर बताएंगे, कुछ ऐसे बताना, तो बाद में अवश्य बता दीजिएगा। ठीक है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा। I hope आप समझ गए होंगे। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की।
अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से जो है कौन व्यक्तित्व की प्रक्षेपी परीक्षण नहीं है? देखिए ये काफ़ी बार आप ctet की हम बात करें, चाहे अदर टेट एग्जाम की बात करें, MP TET, UP TET, REET exam में ये अक्सर पूछा गया है और बार बार रिपीट भी होता है यह प्रश्न कि निम्नलिखित में से व्यक्तित्व की प्रक्षेपी परीक्षण नहीं है। देखिए सभी लोग जानते हैं रोसा स्याही धब्बा परीक्षण, ठीक है, हरमन रोसा द्वारा दिया गया था, एक टीएटी परीक्षण और शब्द सहचर परीक्षण, ये तीनों ऐसे परीक्षण हैं जो व्यक्तित्व की प्रक्षेपी परीक्षण कहलाते हैं। लेकिन जो आपका सोलह पी एफ परीक्षण होता है यह व्यक्तित्व की प्रक्षेपी परीक्षण नहीं होता है, ये ध्यान देना है। रोसा स्याही धब्बा परीक्षण, टीएटी, शब्द सहचर, ये तीनों व्यक्तित्व की प्रक्षेपी परीक्षण है, लेकिन सोलह पी एफ परीक्षण नहीं है, ये आपको ध्यान देना है। और टी देखिए इन सभी परीक्षण रोसा स्याही धब्बा, टीएटी, शब्द सहचर, सोलह पी एफ, इन चार ऐसे परीक्षण हैं जो एक प्रश्न इनसे अवश्य पूछा जाता है। तो इन चारों परीक्षणों को आपको अच्छे तरीके से समझ लेना है, पढ़ लेना है, आगामी एग्जाम की बात करें प्रिपरेशन को बेहतर तरीके से अटेंड करने के लिए। अगला प्रश्न है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा माता पिता यह अनुमान लगाते हैं कि उनके बच्चे में सभी सकारात्मक गुण हैं, क्योंकि एक गुण सकारात्मक है वो क्या कहलाता है, मतलब सकारात्मक जो गुण होता है वह परिवेश का प्रभाव कहलाता है, हावथोर्न का प्रभाव कहलाता है, प्रभाव का नियम कहलाता है, या प्रतिलोम परिवेश का प्रभाव कहलाता है। देखिए <coughs> वह प्रक्रिया जिसके द्वारा माता पिता यह अनुमान लगाते हैं कि उनके बच्चे में सभी सकारात्मक गुण हैं, क्योंकि एक गुण जो सकारात्मक कहलाता है वह कहलाता है परिवेश का प्रभाव भी बहुत है। कहते हैं ना कि बच्चे पर जो है परिवेश का प्रभाव बहुत पड़ता है, इसलिए बच्चे की परवरिश या परिवेश अच्छा होना चाहिए। तो परिवेश का प्रभाव यहाँ पे हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। इसी के साथ ही आपका अगला प्रश्न है, पांचवा प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है। क्या प्रश्न पूछा जा रहा है? बालक बालिकाएं अपने जीवन में किसी अन्य को आदर्श के रूप में स्वीकार करते हैं किस अवस्था में? अक्सर देखते होंगे बालक बालिकाएं, जब हम भी बचपन में थे तो हमने अपने जीवन में किसी न किसी को आदर्श जरूर माना होगा, ठीक है। चाहे हम किसी I S I P S का आजकल देखते हैं, मोटिवेशन वीडियो देखते हैं उनकी, ठीक है, चाहे संदीप महेश्वरी की बात करें तो कहीं ना कहीं जो I S I P S होते हैं, जो जिस राह पे हमें जाना होता है तो कहीं ना कहीं हम उनको आदर्श मानने लगते हैं, उनके विचार, ठीक है, उनको सब कुछ मानने लगते हैं, उनके विचार को अग्र, ठीक है, स्वीकार करते हैं, विचारों को समझते हैं, ठीक है। तो ये जो अवस्था होती उस अवस्था बताइए, ठीक है। बच्चे जो है जीवन में किसी अन्य को आदर्श के रूप में स्वीकार करते हैं, वह अवस्था है, वह अवस्था कहलाती, सभी जानते, किशोरावस्था, बारह से लेकर अठारह वर्ष तक की अवस्था, क्योंकि इस अवस्था में बच्चा जो है सभी जानते हैं इस स्टेज पर आ जाता है कि बच्चा समझने लगता है, अपना फ्यूचर देखने लगता है, अपने फ्यूचर में जो करना होता है उस ओर जाता है, ठीक है, जो उस फील्ड के महारत है उनको आदर्श मानता है, ठीक है। तो यहाँ पे किशोरावस्था पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, शिक्षण के आधार पर कितने चर होते हैं? तो शिक्षण के आधार पर सभी लोग जानते हैं तीन चर होते हैं, पाठ्यक्रम, शिक्षक और क्या होता है, सभी बताइए।
ठीक है, विद्यार्थी, शिक्षक और पाठ्यक्रम, शिक्षण के आधार पर इनके तीन चर हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों को जान के, के जानने के लिए जो है कौन सा उपागम नहीं होता है? तो आप सभी लोग जानते हैं कि विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों को जान के जानने के लिए आपके वार्तालाप कौशल उपागम है, परियोजना कार्य और मौखिक प्रश्न, ये तीनों उपागम हैं। लेकिन बहु बहुविकल्पी प्रश्न आपका नहीं होता है, क्योंकि विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों को जानने के लिए आपका बहुविकल्पी प्रश्न नहीं होगा और बहुविकल्पी उपागम नहीं होगा। बाकी वार्तालाप कौशल, परियोजना कार्य, मौखिक प्रश्न, ये तीनों उपागम होंगे। दो प्रश्न हमारे एक ही प्रश्न पर आपका कंप्लीट हो जाता है। अगला, विद्यालयों में श्रम की स्फूर्ति का विकास करने के लिए, जी हाँ, विद्यालयों में बालक बालिकाओं में जो है विद्यालय में श्रम की स्फूर्ति का विकास करने के लिए शिक्षक अपने ही श्रम में प्रवृत्ति दिखाएंगे या शिक्षक श्रम के महत्व पर व्याख्यान करेंगे या समय समय पर विद्यार्थियों को श्रम करने का अवसर देंगे। तो अवसर सभी लोग जानते हैं, जहाँ पर अवसर शब्द आता है कहीं ना कहीं Pedagogy शिक्षा शास्त्र में पॉजिटिव माना जाता है, उस प्रश्न को ज़्यादा चांस होते हैं उस ऑप्शन को सही होने के। ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं जब हमारा प्रश्न पॉजिटिव और सकारात्मक है तो ऑप्शंस भी सकारात्मक और पॉजिटिव होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। <clears throat> इसी के साथ ही बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न, व्यक्तित्व अर्थात पर्सनालिटी स्थायी समायोजन है किसका? पर्यावरण के साथ है, जीवन के साथ है, प्रकृति के साथ है या इन सभी के साथ है। देखिए, जो व्यक्तित्व होता है, जो पर्सनालिटी होती है, वह स्थायी जो संयोजन होता है किसके साथ होता है? तो पर्यावरण के साथ भी होता है, जहां हम रहते हैं, हमारे चारों तरफ का आवरण है, जीवन के साथ ही होता है और प्रकृति के साथ भी होता है। तो व्यक्तित्व जो पर्सनालिटी है, इन तीनों का संयोजन है, स्थायी संयोजन है। ठीक है, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर ये प्रश्न पूछ लिया जाए कि व्यक्तित्व पर्सनालिटी का स्थायी संयोजन कौन है, अस्थायी संयोजन कौन है, तो ये तीनों हमारे स्थायी संयोजन है, ये आपको ध्यान देना है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। औसत बुद्धि वाले बालकों की जो बुद्धि लब्ध होती है किसके बीच होती है? पचास उनसठ, सत्तर नवासी, नब्बे एक सौ नौ, एक सौ दस, एक सौ उनतीस। देखिए, जब भी औसत आईक्यू औसत बुद्धिलब्ध की बात की जाती है तो एक ही आएगा, नब्बे से एक सौ दस के बीच रहेगा, ये आपको ध्यान देना है। कभी-कभी सौ दे दिया जाए, ठीक है, एक सौ पाँच दे दिया जाए, पंचानवे दे दी जाए, तो ये हमारे क्या आ जाएगा, समान है। तो यहाँ पे औसत दिया गया है, इसलिए हमारा जो नब्बे से एक सौ नौ दिया गया ये हमारा औसत बुद्धि वाला बुद्धि लब्धि हो जाएगा। सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। और आप जानते हैं बुद्धि लब्ध से एक प्रश्न अवश्य पूछा जाता है। ठीक है, चलिए आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की।
विद्यालयों को किसके लिए व्यक्तित्व भिन्नताओं को पूरा करना चाहिए? व्यक्तित्व शिक्षार्थी को विशिष्ट होने की अनुभूति कराने के लिए, व्यक्तित्व शिक्षार्थी के मध्य खाई को कम कराने के लिए, शिक्षार्थियों के निष्पादन और योग्यता को समान करने के लिए, या हम कह रहे हैं यह समझने के लिए कि क्यों शिक्षार्थी सीखने के योग्य या अयोग्य है। सभी बताइएगा। देखिए, आप जानते हैं कि विद्यालय में जो है जिसको समझने के लिए व्यक्तित्व भिन्नताओं को पूरा करना चाहिए वह आपका यह है कि यह समझने के लिए कि क्यों शिक्षार्थी सीखने के योग्य है या अयोग्य है। यहाँ पे डी ऑप्शन हमारा सही हो जाए। इसके साथ ही हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। बालक का विकास परिणाम है वंशानुक्रम का है, वातावरण का है, वंशानुक्रम वातावरण की अंतः प्रक्रिया का है या आर्थिक कारकों का हो जाता है। तो आप सभी भली भांति जानते हैं, आप लोग ज्ञानी सर्वव्याख्याता हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं और jaiswal sir आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। साथियों, बालक का जो परिणाम होता है, ठीक है, बालक का परिणाम वंशानुक्रम और वातावरण की अंतःक्रिया का होता है। वंशानुक्रम यानी जो माता पिता से मिलता है और वातावरण मतलब जहाँ बच्चा रहता है, एरिया हो जाता है, पर्यावरण हो जाता है। तो बालक का परिणाम वंशानुक्रम और जहाँ पे बालक रहता है वातावरण, इन दोनों की अंतःक्रिया का बालक का विकास परिणाम होता है। अगला प्रश्न है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार आरटी एक्ट 2009 में अनिवार्य शब्द का अर्थ क्या होता है? तो अनिवार्य शब्द का अर्थ केंद्र सरकार दाखिले, उपस्थित और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता को सुनिश्चित करेगी। उचित सरकार दाखिले, उपस्थित, प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता जो है सुनिश्चित करेगी। या हम कह रहे हैं दंडात्मक कार्य से बचने के लिए अपने बच्चे को विद्यालय भेजने के लिए अभिभावकों पर जो है अनिवार्य रूप से जोर डाला गया है। या हम बात करेंगे अनिवार्य शिक्षा सतत परीक्षण के माध्यम से प्रदान की जाती है। तो आप ये जानते हैं कि निःशुल्क और अनिवार्य आरटी एक्ट दो जो आपका 2009 है, इसमें अनिवार्य शब्द का जो अर्थ होता है, अनिवार्य का अर्थ होता है, सभी लोग जानते हैं कि उचित सरकार दाखिले और उपस्थित और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता सुनिश्चित करेगी। तो यहाँ पे जो आपका बी ऑप्शन है वह सही हो जाएगा। आपके अकॉर्डिंग अगर लग रहा है किसी भी ऑप्शन पर डाउट है, बेफिक्र कमेंट कर सकते हैं। आपका एक एक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सम्मान है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न दिया गया कि निम्नलिखित में से जो है क्या बच्चों के सृजनात्मक के विकास में सहायक नहीं है। नेगेटिव और नकारात्मक यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो खेल की बात करेंगे, भाषण की बात करेंगे, कहानी लेखन की बात करेंगे, निर्माण संबंधी क्रियाओं की बात करेंगे। तो निम्नलिखित में से बच्चों के सृजनात्मक के विकास में क्या सहायक नहीं होता है? तो आप सभी लोग जानते हैं खेल सहायक होता है, भाषण सहायक होता है, कहानी लेखन सहायक होता है।
लेकिन निर्माण संबंधी जो क्रियाएं होती हैं ये आपकी बच्चों के संज्ञानात्मक विकास में सहायक नहीं होती हैं, इसलिए according to questions D option आप लोगों का यहाँ पर सही हो जाएगा। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की, विद्यार्थियों को विद्यालय में खेलना क्यों उचित होता है? यह उन्हें शारीरिक रूप से सशक्त बनाता है, यह शिक्षकों के लिए काम आसान होकर देता है, यह समय बिताने में सहायक होता है, यह सहयोग एवं शारीरिक संतुलन का विकास करता है। तो विद्यार्थियों को विद्यालय में खेलना उचित किस लिए होता है? क्योंकि यह क्या करता है, सहयोग एवं शारीरिक संतुलन का विकास करता है। डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, परिवार एक साधन है अनौपचारिक शिक्षा का, औपचारिक शिक्षा का, दूरस्थ शिक्षा का, गैर औपचारिक शिक्षा का। ये भी कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो परिवार जो फैमिली होता है वह किसका साधन होता है? वह एक क्या हो, किसका होता है? अनौपचारिक शिक्षा का साधन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन दिया गया वह हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला, शिक्षा का मनोविज्ञान संबंध किससे नहीं है? मानव व्यवहार का अध्ययन से, मानसिक प्रक्रियाओं के अध्ययन से, सीखने के तरीकों के अध्ययन से, संचार माध्यमों के अध्ययन से। तो एजुकेशन साइकोलॉजी, मनोविग-, शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध किससे नहीं होता है? तो आप सभी लोग जानते हैं शिक्षा मनोविज्ञान का संबंध मानव व्यवहार के अध्ययन से होता है, मानसिक क्रियाओं के अध्ययन से होता है, सीखने के तरीकों के अध्ययन से होता है। लेकिन संचार के माध्यमों से शिक्षा मनोविज्ञान के एजुकेशन साइकोलॉजी का दूर दूर कर कोई संबंध नहीं होता है, इसलिए according to questions D option हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों चीज़ें समझते जाना है, जो ठीक है है जो नहीं है दोनों समझ लेना है, क्योंकि दोनों प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अगला कि माध्यमिक विद्यालय की कक्षा में शिक्षक के पास एक बधिर बच्चा है। बधिर मतलब जिस बच्चे को सुनाई नहीं देता, ऐसा बच्चा है, तो उसके लिए क्या महत्वपूर्ण होता है? देखिए माध्यमिक विद्यालय दिया गया है, सभी लोग जानते हैं आपकी जब नियुक्त होगी, मान लीजिए माध्यमिक विद्यालय में आपकी नियुक्त होती है, आप अध्यापक अध्यापिका बनते हैं और आपके पास एक बधिर बच्चा है, उसके लिए क्या महत्वपूर्ण हो सकता है? विद्यालय सलाहकार से कहें कि वे बच्चे के अभिभावक से बात करें और उन्हें अपने बच्चों को विद्यालय से हटाने के लिए कहें, या कह सकते हैं कि वे बच्चे को उस स्थान पर बैठाएं जहां वे शिक्षिका से ओठ तथा चेहरे की भाव साफ तर देख सके, या उसके प्रति संकेत करें जिसे बच्चा बार बार नहीं कर पा रहा है, या बच्चों को डांट फटकार कर अलग स्थान पर बैठाएं ताकि वह बधिर केंद्र में प्रवेश ले सके। अब बताइए आपका कौन सा सही हो जाएगा? तो वह बच्चे को उस स्थान पर बैठाएं जहां से वह शिक्षिका के ओठ और चेहरे को भाव समझ सके, ओठों को समझ सके कैसे, ठीक है, और उनको भाव को समझ सके, चेहरे के भाव को, जिससे उसे पढ़ना आसान हो जाए। तो कहीं ना कहीं अ, अ, सभी ऑप्शन को देखते हुए हमारा ऑप्शन यहाँ पे बी सही हो रहा है। बाकी कोई भी ऑप्शन पर अगर डाउट है बेफिक्र कमेंट कीजिए, हम बात करेंगे अगले प्रश्न की।
अगला प्रश्न है, संवेग क्या है? संवेग प्यार स्नेह है, क्रोध और भय है, उत्तेजना या भाव में परिवर्तन है, या उपयुक्त में से कोई नहीं। देखिए संवेग क्या होता है सभी जानते हैं। संवेग जो होता है उत्तेजना या भाव में परिवर्तन होता है। क्या होता है आपकी उत्तेजना और भाव में परिवर्तन को ही हम क्या कहते हैं, संवेग कहते हैं। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो ये थे हमारे उन्नीसवां प्रश्न। इसके बाद हम बात करेंगे बीसवें प्रश्न की। बीसवां प्रश्न है, फ्रायड के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी विकास अवस्था में बच्चे का ध्यान जनांगों की तरफ जाता है? जी हाँ, मुखी, कुदी, लैंगिक या प्रसुप्त। ध्यान दीजिएगा, प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि मनोविज्ञान का प्रश्न है। तो फ्रायड के अनुसार कौन सी विकास अवस्था के बच्चे का ध्यान जनांगों की तरफ जाता है, ये आपको बताना है और ये आपको कमेंट करके बताना है। ये प्रश्न आप सभी आपके लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में है, ठीक है। आप अपने तैयारी के अकॉर्डिंग, आप अपने आईक्यू लेवल के अकॉर्डिंग इसका कमेंट कीजिए। मैं आपके साथ jaiswal sir मिलता हूं अगली क्लास पर। साथ ही साथ टॉप ट्वेंटी में से इस एमसीक्यूज पार्ट टू में आपने कितना स्कोर प्राप्त किया नीचे कमेंट अवश्य कीजिएगा। बाकी सभी क्लासेस जल्दी स्टार्ट होंगी क्योंकि तैयारी दोस्तों आउट ऑफ वन फिफ्टी में से वन ट्वेंटी फाइव प्लस यहाँ पे क्रॉस करना है, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पे सर्वोपरि है। पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। जय हिंद, वंदे मातरम।